अपने अंदर भगवान श्री कृष्ण के उपदेशों को समेटे हुए पवित्र ग्रंथ srimad bhagavad geeta को लेकर यूं तो कई रिकॉर्ड दुनिया भर में बने हुए हैं और अब ये नया रिकॉर्ड भगवान के प्रति उनके भक्तों की आस्था को और मजबूत कर देगा, क्योंकि तैयार हो चुकी है विश्व की सबसे बड़ी गीता। इटली का मिलान शहर, जो कि भारत से करीब छह हज़ार आठ सौ तीस किलोमीटर दूर है, वहां पर अब तक की ये सबसे बड़ी आठ सौ किलोग्राम की गीता बनाई गई है। डेढ़ करोड़ की लागत से बनी इस पुस्तक को बनाने में ढाई साल का समय लगा। ये पुस्तक समुद्री रास्ते से भारत लाई जाएगी और बीस दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के इस्कॉन मंदिर में इसका लोकार्पण करेंगे। दुनिया की ये सबसे बड़ी गीता फिलहाल दिल्ली में ही रहेगी। वर्ष दो हज़ार बीस के बाद इसे कुरुक्षेत्र में बन रहे श्री krishna arjun मंदिर में स्थापित किया जा सकता है। गीता प्रचार के पचास साल पूरे होने पर यह पुस्तक प्रकाशित कराई गई है। सिंथेटिक से बनी इस पुस्तक पर प्लेटिनम, सोने और चांदी जैसी धातुएं लगाई गई हैं। छह सौ सत्तर पेज वाली इस पुस्तक को पलटने के लिए तीन से चार व्यक्तियों की जरूरत पड़ेगी।
दिल्ली तक के वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।